क्या कोई सिका 2 करोड रुपए की कीमत का हो सकता है लेकिन ये सच है पर ये सिका किसी एक वैक्ति को नहीं मिलेगा ये बास सुनने में थोड़ी सी अजीव ज़रूर लग सकती है लेकिन एक मामूली सा सिका 2 करोड की कीमत का है दोस्ता आपने थामने ले बिल्कुत सही देखा 10 रुपीज का एक क्रॉस कोईन का कीमत है एक लाग से लिके एक लाग 25 जार पर तक अगर आप से वेक वास ये क्रॉस कोईन आवेलेबल है तो उसको सेल भी कर सकते हैं या फिर अपने कलेक्शिन के लिए पर्चेस करना था पर करने के नाब पर कोई भी रेजिस्ट्रेशन फीज मांगे तो ना दे नहीं तो आपके साथ हो सकता है फ्रॉड और नुमिसमेटी के हर सही खावरों से हमें सब्सक्राइब करके बैल एकन प्रेस करें वीडियो के लाइक करिए शेयर करें दोस्तों के साथ वाट्साप फेज के साथ वीडियो के निचे कमेंट सेक्समें जरू लिखें आप सभी पस्रेया कलेक्शन में कौन से कौन से नोटेंस कोई आवेलेबल है तो देखें दोस्तों सबसे पहले आपको पता दें यह जो क्रॉस कॉइंस हैं 10 रुपीज के यह कोई क्रॉस कोई नहीं यह यूनिटी काटेग्री का कोई नहीं तो अभी हम लोग मोवाइल स्क्रीन पे आपको डिटेल से बताएंगे वह कोईन का ओवर्वीव क्या है क्या खास्यात है जिसके वैसे रेर है और इसका रेर करेग्री में कॉमन सर्कुलर्शन का कितना कीमत है साथ ही एक ऐसा यूनिक जिसका कीमत 1 सब्सक्राइब को बताने वाले हैं तो वीडियो मिल्कुल अंत तक दिना स्क्रीन पे देखते रही है तो चलिए स्क्रीन पे दोस्तों देखिए यह जो कॉईन था ना यह 2005-67 में बना थे हमने पहले ही बता दिया और यह कॉईन सर्कुलर में भी सिर्फ 2005 से ही आया था और सब्सक्राइब करें तो यहां पर देखिए यह उपर में 10 रुपए 10 रुपए 10 रुपए 10 रुपए 10 रुपए 10 रुपए 10 रुपई और यहां पर नीचे आपको यूनिटी इन डाइवर्सिटी का जो थीम है वो देखने को मिल जाएगा जिसको आप लोग कहते हो क्रॉस कोई तो यह है इसका फिजिकल ओवर्व्यू और इसको की खास बती है कि 2005 से लिके 2007 तक सारे सिक्क्राइब नोईटा मिंट से ही रिलीस क इसका पहले 10 रुपीस का डेफिनिटिव कोई था जिसमें दो धातू का इस्तेमाल किया गया था जैसे कि मैंने पहली बताया आपको यानि अंदर का भाग में को और बाहर का भाग में होता था अलूमिनियम ब्रॉंच और इन सिकों का वजन होता था 7.71 ग्रैम 2005 का सिक्क्रा रुपय थक यानिकि यह कोई दो हज़र पांच छे साथ में ढला दो हज़र पांच का कोई जो रेयर है आज से दो तीन साल पहले यह स्केर के टेगरी में था लेकिन दो तीन साल में इसका प्राइस इतना वैरिक कि यह रेयर हो चुका है और इसका कीमत 800 से वारस हो इवेंसी 567 का कोई अब हम बात करते हैं वो कौन सा कोई है जिसका किमत 1 लाग से 1 लाग 25 जार है तो स्क्रीन पर आपको देखने को मिल रहोगा यह एक कोई है क्रॉस कोई बोल सकते हो या फिर unity in diversity theme का कोई जो की 2006 में यह रेलीज किया गया था और यह कोई ना uncirculated कोई है और यह कॉल चाली कोई ठीक है unity in diversity theme यहाँ लिखावा है integration कोई मिंट कैलकाता 7.71 ग्राम प्लीन एज 27 mm प्रूफ लाइक सरफीस ठीक है तो यह आप दीख सकते हैं इस को फिसकल ओवर भी बिल्कुल एक्जेक्ट हुआ ही है लेकिन यह 2006 का है और इसमें कोई भी मिंट मांग नहीं की कॉल करता से रिलीज किया गया था और यह सिर्फ अन्सर्कुलेटेड टेस्टिंग के लिए यह रिलीज किया गया था और इसका जो है विड लगाया गया था इसका जो ग्लासिकल इमस्मेटिक गयल तर्टी फोर नंबर ऑक्शन में इसका प्राइस लगा एक लग से लग 25,000 रु देख सकते हैं कितना कीमत रखता है विलोलक अंसर्कुलेटेड होने के वाज़से यह एक लाग 25,000 तक इसका विड लगा हुआ है थर्टी फोर ऑक्शन क्लासिकल निमस्मेट गैलरी का तो यहां पर आपको से लिए परचेस करना है आगे चलके अपने नोटसेंस को या फिर यह जो कोईन है अविलेबल है आप सभी के पास तो आने वाले टाइम पर जो भी एक्जिविशन से वाले कर आपको देखने को मिल रहा होगा डिटेल्स उन एक्जिविशन में जाकर विजट करें कालेक्शन के लिए परचेस भी कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में आप आप सभी के लिए लेकर आचुके हैं यह एक देखें फाइफ ऐसे का कोईन है आप लोगोगों देख रहा होगा यह आप यह फाइप ऐसे का कोईन में ञाहा खासियत यह जीज़ आपको दिखायेंगा ठीक है तो यह विशिकले अपगों देख सकते स्क्रिन पर यह फाइब पैसे का 1982 का कोई है अभी हम लोग बात करेंगे 5 पैसे का दूसरे यह कोई जो कि आपका 1984 क्या खासियत है जिसके वाज सी इतना ज़्यादर रेर है यह सारा सी डेटेल में बात करेंगे लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे गोजारिस करेंगे आप सभी के नोटसेंस सब्सक्राइब करेंगे आप अपने कलेक्शन के लिए इन रेर 5 पैसे को कैसे खरीच सकते हो या फिर कैसे अपने कलेक्शन से से आप सब्सक्राइब कर सकते हो चाहिए बेसिकली फाइब पैसे का जो कॉइन है यह टाइंट ना इसका पैटरन चेंज इस हो गए लेकिन 1967 से लेके 1984 तक मैटल चेंज करके अलोमेय मैगनेशियम को इस्तिमाल किया गया और इसका वेट 1.5 ग्राम यानि 4 ग्राम से घटाकर 1.5 ग्राम कर दिया गया था ठीक है अब देखिए 1984 की जब बात आती है तो 1984 का जो कोईन है न वो है रेर एक्चुल में 1984 के बाद भी यहाँ पर इसका जो मिन्टिंग है वो रुका नहीं 1984 से लेके 1994 तक टोटल 11 साल तक इसको फिर से अलोमेनिय मैगनेशियम मैटल इस्तिमाल करके रिलीज या गया मिन्ट किया गया लेकिन इस पर जो 1.5 ग्राम का वेट था इसको घटाकर दिया गया तो इसलिए मै है जो सिस्टेमैटिक है 5पैसे का कौन का वो चला तो आज हम बसी बात करेंगे 1984 का जो 5पैसे का कोई है और ये कोईं मिंट हुआ था कैलकथude मींट और कैके आपक्को पता होगा मेंट количе को आगर नहीं को मिल रहोगा जो रेर है वो फाइप से कोई इसकी डिटेल देखिए पीरिट है नाइंटीन एटीफोर का ठीक है नाइंटीन एटीफोर के कोई है मैटल में इस्तमाल हुआ है अलूमिय मैंगनेशियम वेट है 1.5 ग्राम साइज 22 mm और सेफ है स्क्वेर तो यह इसका फिजिकल ओवर्वियू है अगर फिजिकल ओवर्वीू और एक बार बात करें तो इसका दिखे आपको उपनेशिए इहां पर आपको यह लिखेगा 1984 और आपको इहां पे इसका मिंट मार्क देखने हुं मिल जागा ठीक है तो यह है हमारा क्यलकाता मिंट का 1984 का सबसे रेर 5 पैसे का कॉइन तो आप लोगो कमेंड करके बताना है क्या आप 5 पैसे का और 500 तक पेसं का प्राइस जोह वरी करता है , तो अभी देखे बिछले वीडियो में मैं ने बताया है कि आने वाले टाइंप पे होने वाले एक चार एस एक्विशन शुक्त करी ंप अुहांपर जो एक्जिविषwd हमिएन अर्य उपर रहते हैं तो उस वीडियो के告状카 का to रहते हैं तो उन एक्ड़ी से विजट करें और वहां पर अपने नोट्स इंस कॉइंस या फिर यह फाइप से कॉइंस को आप सेल कर सकते हो या फिर अपने कंप्लेटली वीडियो बना रखाए उसका वे लिंक आपको दिस्क्रिशन बॉक्स मिल जाएगा जाकर विजट करिए और वहां से आप जरूर सीख जाओगे किस तरह से आप पोस्ट करके नोटसेंस को सेले पर्चेस कर सकते हो